हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए आलू, प्याज और पालक के पकोड़े बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ। इन्हें बनाना बहुत आसान है और बहुत टेस्टी बनते हैं। तो आइए देख लेते हैं आलू, प्याज और पालक के पकोड़े बनाने के लिए हमें किन किन Ingredients की ज़रूरत है। दो Medium size के आलू लिए हैं मैंने, आधा Gheeya लिया है जिसे लौकी भी कहते हैं, और 50 ग्राम पालक लिया है और आधा कप पुदीना लिया है, इसे बारीक काट लिया है मैंने, और तीन चार हरी मिर्च ली है और एक बड़े साइज़ की प्याज ली है। प्याज को मैंने स्लाइस में कट कर लिया है और कुछ पाउडर मसाले लिए हैं। वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून हल्दी पाउडर लिया है और हाफ़ टी स्पून अजवाइन ली है, वन फोर टी स्पून हींग लिया है और एक कप बेसन लिया है। इसमें हम बारीक वाला बेसन इस्तेमाल करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम आलू कट कर लेते हैं। आलू को पहले हम बीच से कट करेंगे और फिर हम इसे इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो और Gheeya भी हम इसी तरह से काट लेंगे इसमें। और ये देखिए आलू और Gheeya को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और अब हम इसमें पालक भी काट लेते हैं। तो पालक को ना ज़्यादा मोटा काटना है और ना ही ज़्यादा बारीक काटना है। इस तरह से हम पालक काट लेंगे। तो पालक हमारा कट गया है। अब हम इसमें पुदीना डाल देते हैं और हरी मिर्च भी डाल देते हैं और जो प्याज हमने काट कर रखी थी वो भी हम इसमें डाल देते हैं और सभी पाउडर मसाले डाल देंगे इसमें। कुछ ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं होता है इसमें, हल्के फुल्के मसालों से ही ये पकोड़े बनकर तैयार हो जाते हैं। और बेसन भी डाल देते हैं इसमें। थोड़ा सा बेसन अभी हम बचा लेंगे और पहले इसे मिक्स कर कर देख लेते हैं। तो एक कप बेसन का इस्तेमाल हो गया है इसमें। अब हम इसमें टू टेबल स्पून पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस हल्का सा ही पानी डालना है इसमें ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये देखिए हमारे पकौड़ों का बैटर तैयार है। आइए अब हम पकोड़े बना लेते हैं। तो तेल हमारा मीडियम हॉट होना चाहिए, ना ज़्यादा ठंडा और ना ही ज़्यादा गर्म। और अब हम पकौड़ों का थोड़ा थोड़ा सा बैटर लेंगे और इसमें इस तरह से डालते जाएंगे। एक बारी में जितने पकोड़े हमारे कढ़ाई में आएंगे बस उतने ही फ्राई करेंगे। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और अभी हम इसे टच नहीं करेंगे। एक मिनट के बाद हम इसके साइड को चेंज करेंगे जब ये अपने शेप में आ जाएंगे।
और ये देखिए, एक मिनट हो गया है पकौड़ों को एक साइड से फ्राई होते हुए। अब हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं। इस टाइम पर हम गैस की फ्लेम को हाई कर लेंगे और इसमें एक अच्छा सा गोल्डन कलर और क्रिस्पी होने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए, पकौड़ों को मैंने क्रिस्पी होने तक और अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लिया है। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं और बाकी के बचे हुए पकौड़े भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। पहले गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और बाकी के पकौड़े भी हमारे फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें भी निकाल लेते हैं। तो सभी पकौड़े हमारे फ्राई हो गए हैं। तो आइए अब हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। तो देखा आपने कितना आसान है आलू, प्याज और पालक के पकोड़े बनाना। 10-15 मिनट में ही बनकर तैयार हो जाते हैं। तो अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डाल देते हैं, जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो आप भी बनाइए इन्हें अफ्तार में, बच्चे हों या बड़े सभी को पसंद आते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। फिर मिलूँगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।